दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको iphone की headphone safety settings के बारे में बताएंगे। ओके, तो सबसे पहले आपको करना क्या है, आप जाएंगे अपने iphone की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाते ही इस टाइप का इंटरफेस आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाता है साउंड्स एंड हैप्टिक्स का, आपको इस पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद करना है नीचे की ओर स्क्रॉल। जैसे ही आप नीचे की ओर स्क्रॉल करेंगे आपको एक ऑप्शन दिखाएगा हेडफोन सेफ्टी का। यहीं पर यह सेटिंग होती है, आप इस पर सिंपली क्लिक करिए तो इसके अंदर आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं। एक है headphone notifications का, तो ये क्या है, आप जब इसको ऑन कर देंगे तो iphone आपकी जो है हेडफोन के ऑडियो लेवल्स को मेजर करेगा। ओके, सेवन डेज तक, मतलब एक सेवन डे के पीरियड तक मेजर करेगा और आपको मतलब एक नोटिफिकेशन आ जाएगा अगर आप जो है एक रिकमेंडेड लिमिट से ऊपर सुन रहे हैं, अगर आप बहुत ही लाउड वॉल्यूम सुन रहे हैं over the period of seven days, तो वो एनालाइज करेगा अपने हिसाब से कि आप कितनी लाउडनेस पे कितनी देर तक सुन रहे हैं, उसी हिसाब से आपको नोटिफिकेशन भेज देगा। तो आप समझ जाएंगे कि हाँ भाई हम जो है बहुत ही तेज़ आवाज़ में सुन रहे हैं, जिससे हम हमारी हियरिंग जो है वो डैमेज हो सकती है या फिर हमको कोई प्रॉब्लम हो सकती है, तो आपको वो नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ओके, इसके अलावा दूसरा आपको एक ऑप्शन मिलता है reduce audio, reduce loud audio का। आप इसको अगर ऑन कर देंगे तो होगा क्या, आपका iphone जो है वो जब आप हेडफोन में या फिर लीड लगा करके कोई भी ऑडियो सुन रहे होंगे तो अगर आप वो पर्टिकुलर जो सेट डेसिबल लेवल है उससे अबव सुन रहे होंगे, हाई सुन रहे होंगे, हाई डेसिबल्स पे हैवी साउंड होगा, लाउड साउंड होगा, तो वो ऑटोमेटिक जो है वो रिड्यूस कर देगा। iphone एनालाइज करके अपने आप ही रिड्यूस कर देगा। जैसे यहाँ पे हमने ऑन किया तो बाय डिफॉल्ट ही 85 डेसिबल्स है, तो लिखा है as loud as heavy city traffic, मतलब उतना तगड़ा साउंड होता है ये इस लेवल का जितना हैवी ट्रैफिक में होता है ना साउंड नॉइस होती है उतना। तो यहाँ पे आप कम ज़्यादा भी कर सकते हैं कि कितने डेसिबल, जो भी जितने भी डेसिबल आप सेट करेंगे वही उतने ही डेसिबल को एनालाइज करेगा, मतलब जो भी आप साउंड सुन रहे होंगे वो इसके कंपैरिजन में एनालाइज करेगा आपका iphone, और अगर इस डेसिबल से ऊपर सुन रहे होंगे आप तो फिर वो ऑटोमेटिकली रिड्यूस कर देगा। ओके, एक चीज़ और, ये अगर आप इसको ऑन करते हैं तो अपने हिसाब से आप यहाँ पे कम ज़्यादा फिलहाल कर सकते हैं, बट नेट पे अगर आप सर्च करेंगे तो जैसे कि यहाँ पे ये वेबसाइट है, इसके अकॉर्डिंग सेवेंटी डेसिबल से ओवर, अगर सेवेंटी डेसिबल के ऊपर आप सुन रहे हैं प्रोलॉन्ग्ड पीरियड, मतलब लंबे समय तक के लिए, तो वो जो है आपकी हियरिंग को डैमेज कर सकता है। ओके, तो उसी हिसाब से आप यहाँ पर देख लीजिए, लोवेस्ट सेट कर दीजिए, सेवेंटी फाइव डेसिबल्स तक आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। ओके, अदरवाइज आपको जितना सेट करना है वो कर सकते हैं। फिलहाल हमने ये आर्टिकल यहाँ पे नेट पे था तो दिखा दिया आपको। ओके, अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।